Hello students, welcome to my YouTube channel crack concept with Mayank sir. मैं मयंक सर आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। और आज हम बात करने वाले हैं past perfect tense. तो हम इस टॉपिक को शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहते हैं, अगर वीडियो पसंद आती है तो आप लाइक ज़रूर से कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक जल्दी पहुंच सके। तो अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और पसंद आएगी तो आप लाइक शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा अपने दोस्तों को, जिससे कि उनको भी नॉलेज हो पाए। ठीक है, तो यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं past perfect tense. तो हमारा जो past perfect tense है, अभी तक हमने कितना कवर कर लिया था पिछले लेक्चर में, पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस हम लोगों ने अच्छे से, बिल्कुल अच्छे से पढ़ लिया था। उम्मीद करता हूँ उसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं रही होगी, क्योंकि मैंने उसमें बहुत ही अच्छे से, बहुत ही बेसिक से आप सभी को सारा चीज़ समझा दिया था, बहुत ही अच्छे से क्लियर कर दिया था। ठीक है, तो यहाँ पर देख लेते हैं इसकी आइडेंटिफिकेशन क्या होती है। तो यहाँ पर आइडेंटिफिकेशन मीन्स होता है इसका पहचान। ठीक है, तो पहचानेंगे इसको कैसे। ठीक है, आइडेंटिफिकेशन का मतलब यह होता है कि सेंटेंस को हम कैसे पहचानते हैं कि वो सेंटेंस जो है वो past perfect tense में है। ठीक है, तो उस सेंटेंस को हम कैसे पहचानेंगे, सेंटेंस के एंड में अगर आपको चुका था, चुके थे, चुकी थी, ये शब्द अगर आपको मिल जाते हैं, ठीक है, और लिया था, खाया था, पिया था, ठीक है, अगर ये जो तीन हैं, ठीक है, ये जो तीन इधर के हैं और ये जो तीन इधर लिखे हुए हैं, ठीक है, तो चुका था, चुकी थी, चुके थे, ये जो तीन जो शब्द हैं ये मेनली आते ही रहते हैं और ये काफ़ी ज़्यादा सेंटेंसेस में आपको ये पिया था, खाया था, लिया था, है ना, गाया था, तो ये ऐसे सेंटेंस बहुत कम ही मिलेंगे। वैसे मिलते भी हैं क्योंकि पास्ट परफेक्ट ही तो ऐसा सेंटेंस है, पास्ट परफेक्ट और पास्ट इंडेफिनिट और present perfect tense, इन तीनों में ही बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं। तो हमने आधे से ज़्यादा कंफ्यूजन तो मैंने दूर कर दी थी प्रेजेंट परफेक्ट पढ़ाते हुए और पास्ट इंडेफिनिट टेंस में बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही माइन्यूट सी जो है होती है इसमें प्रॉब्लम, वो बच्चे कर देते हैं और उनका नंबर मार्क्स कट जाता है। ठीक है, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जा कर के हमारे जो प्लेलिस्ट है उसमें जा कर के आप लाइन वाइज उनको देख सकते हैं। ठीक है, जितने भी टेंसेस के मैंने वीडियोस अपलोड किए हैं, ठीक है, तो उसमें एक ना एक एक्स्ट्रा नॉलेज अगर आप वीडियो देखेंगे तो आपको एक्स्ट्रा नॉलेज, ये मैं गारंटी देता हूँ कि उसमें अगर वो वीडियो आप देख लेते हैं तो आपको present perfect tense और जो पास्ट इंडेफिनिट है, past perfect tense जो कि मैं पढ़ाने वाला हूँ, अगर ये तीनों वीडियो आप देख लेते हैं तो आपका जो पास्ट में है वो कोई भी गलती नहीं होगी आपसे। ठीक है, और present perfect tense आप अच्छे से पहचान पाएंगे क्या होते हैं, और पास्ट इंडेफिनिट टेंस भी आप अच्छे से पहचान पाएंगे क्या होते हैं, और जो past perfect tense हैं ये तो आप अच्छे से पहचान ही लेंगे, क्योंकि ये ये बहुत ही बेसिक नॉलेज होता है जो बहुत ही कम मिलता है। ठीक है, किताबों में देखने पर, ठीक है। अगर आप किताब में पढ़ेंगे तो आपको ये ऐसा नॉलेज बहुत ही कम दिया जाता है उसमें, जो हमारी NCERT बुक है, जो हमारी English Grammar की, तो उसमें ऐसा कुछ भी नहीं दिया है class 9th बुक में, ठीक है। तो छोटे क्लास में अगर आप हैं तो आपको बहुत डीपली जानने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैं अपने चैनल पर डीपली ही पढ़ाता हूँ, ठीक है। बहुत ही गहराई से आपको बताता हूँ और ये भी बताता हूँ कि ये कैसे हुआ, किस कारण से हुआ, ठीक है, और ये कैसे कहाँ से आया, जो सेंटेंस है वो कैसे बनेगा और उसको पहचानेंगे कैसे, ये किस टेंस में है, इसको मैं देखते हुए ही जान जाऊँ, ठीक है। ऐसा मैं रखता हूँ अपने चैनल पर, जो भी अपलोड करता हूँ वीडियो उसमें, ठीक है। तो आप अगर आप देख लेते हैं तो ये तीन जो मैंने वीडियोस बताए हैं ये मेनली हैं, बहुत ही कंफ्यूजन वाले हैं। पूरे टेंस में यही तीन जो मेनली हैं यही कंफ्यूज करते हैं। आप जा करके दो वीडियो जो मेरा पिछले लेक्चर हैं, ठीक है, पास्ट इंडेफिनिट और present continuous, a present perfect tense, ठीक है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस नहीं, present perfect tense, present perfect tense मैंने क्या बताया, present perfect tense और पास्ट इंडेफिनिट टेंस और past perfect tense, ठीक है, जो कि आप देख रहे हैं। तो इसमें जो है आप जा कर के प्लेलिस्ट में देख भी सकते हैं और उसमें जो है आपको एक्स्ट्रा नॉलेज बहुत ही ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि उसमें मैंने बहुत ही बेसिक से पढ़ाया है, ठीक है। कोई भी पहचानने में किसी कोई भी सेंटेंस हो, आप तुरंत देखते हुए पहचान जाएंगे कि वो किस टेंस में है, ठीक है, कैसे उसको सॉल्व करेंगे, मतलब उसको कैसे ट्रांसलेट करेंगे, ठीक है। ट्रांसलेशन का रूल भी बहुत ही अच्छे से बताया है, ठीक है। तो आप इसमें पढ़िए, यहाँ पर इसकी आइडेंटिफिकेशन देखते हैं, ठीक है, मीन्स पहचान क्या होती है। तो यहाँ पर चुका था, चुके थे, चुकी थी, जो कि आपको मैंने बता दिया है, ये सेंटेंस के एंड में आते हैं ये सब, ठीक है। ये अगर आ गए आपको, अब मेनली तो ये अब मैं इसमें भी क्लियर करने ही वाला हूँ कि जो present perfect tense होता है, ठीक है, तो उसमें क्या आता है। मेनली उसमें आता है चुका है, चुकी है और चुके हैं, ठीक है, और लिया है, खाया है, पिया है, ये सब आते हैं। और अगर है आपको बाई चांस नहीं मिलता है, है भी नहीं मिलता है और थे भी नहीं मिलता है, जैसे कि राहुल ने एक कार खरीदा, तो इसमें जो है आपको है भी नहीं मिला ना था मिला, ठीक है। तो इसका जो टेंस होगा, जब है और था कुछ भी ना मिले तो वो पास्ट इंडेफिनिट में होता है। ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को, अगर उसमें है या था कुछ भी ना मिले, केवल ऐसे ही चुका, चुके, चुकी ऐसे आ जाए, ठीक है। जैसे कि मैंने क्या बोला, जैसे राम ने एक कार खरीदा, तो जो खरीदा है तो उसमें खरीदा है थोड़े ना मैंने बोला है ना, खरीदा था, ठीक है, ऐसा भी नहीं बोला है, तो उसमें है और था कुछ भी नहीं आया, तो मैं कैसे पहचानूंगा कि किस टेंस का है, ठीक है। तो ये जो है ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस में अगर कुछ ना दिया हो, उसमें था या है कुछ भी ना दिया हो, तो वो पास्ट इंडेफिनिट टेंस में जाएगा, ठीक है।
और अगर उसमें था दिया हो, ठीक है, केवल मेनली था के बारे में बात कर रहे हैं, तो था अगर केवल दिया है या फिर अगर उसमें जैसे कि पिया था, मीन्स था तो आएगा ही लास्ट में। अगर था अगर आपको लास्ट में मिल रहा है तो वो past perfect tense में आएगा। और अगर चुका है, चुके हैं, चुकी है, लिया है, खाया है, पिया है, अगर केवल है दिख रहा है, ठीक है, मेनली डिफरेंस मैं बता रहा हूँ आप सभी को कि अगर ये जो शब्द हैं इनके पीछे अगर है केवल दिख रहा है तो वो present perfect tense में रहेंगे, और अगर केवल था दिख रहा है, ठीक है, तो वो किसमें, पास्ट परफेक्ट में रहेंगे, ठीक है, past perfect tense में। और अगर ये था और कुछ भी ना है, इसके पीछे ना था लिखा हो, ना थी लिखे हो, ना थे लिखा हो, ठीक है, और ना इसमें है लिखा हो, कुछ भी ना लिखा हो, तो वो पास्ट इंडेफिनिट में टेंस चले जाते हैं। और यही मान्यूट सा डिफरेंस होता है जो कि बच्चे बहुत ज़्यादा गलत करते हैं, पहचान ही नहीं पाते हैं कि वो past perfect tense में होगा या पास्ट इंडेफिनिट टेंस में होगा या फिर present perfect tense में होगा, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक केक जरूर से कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पे जरूर से सेट कर देना, ठीक है। तो यहाँ पर देख लेते हैं यूज़ हेल्पिंग verb, ठीक है, यहाँ पर हेल्पिंग verb जो है क्या यूज़ करेंगे हम, हैड का यूज़ करेंगे, ठीक है। क्या यूज़ करेंगे हेल्पिंग verb, हैड का यूज़। मीन्स परफेक्ट टेंस जो होता है उसमें हम, हम हमेशा मेनली जितने भी परफेक्ट टेंस हैं, ठीक है, सब में हैड यूज़ नहीं होता है। जैसे यहाँ पर past perfect tense के बारे में बात हो रही है, यहाँ पर हैड यूज़ होता है, लेकिन मैंने एक बात याद करिए आप, जो मैंने present perfect tense में बताई थी, जो इसकी मेन verb होती है, verb की थर्ड फॉर्म, थर्ड फॉर्म जितने भी परफेक्ट हैं, जैसे आपका हो गया प्रेजेंट परफेक्ट, ठीक है, और फ्यूचर परफेक्ट, पास्ट परफेक्ट, तो इन तीनों में जो टेंस होते हैं, ठीक है, future perfect tense, past perfect tense और present perfect tense, तो इसमें आपकी verb की थर्ड फॉर्म कांस्टेंट रहेगी, सब में सेम रहेगी, ठीक है। लेकिन हेल्पिंग verb में डिफरेंस आता है, उसमें हैज हैव लगता है present perfect tense में और इसमें हैड लगता है, ठीक है, past perfect tense में। तो आप सभी को उम्मीद करता हूँ ये तो क्लियर हो ही गया होगा कि verb कौन सी लगेगी और हेल्पिंग verb इसमें यूज़ कौन सी करना है, ठीक है। तो अब देख लेते हैं जो हमारा past perfect tense है उसको हमने डिवाइड कर दिया है फोर पार्ट्स में, कौन कौन से, affirmative, negative, interrogative, interrogative, negative sentence, ठीक है। तो अब देख लेते हैं हम अपने अफर्मेटिव सेंटेंस को, जो कि है हमारा पहला टॉपिक, ठीक है। तो हम आ चुके हैं अपने अफर्मेटिव सेंटेंस पर, ठीक है। तो अफर्मेटिव सेंटेंस मीन्स होता है पॉजिटिव। पॉजिटिव का मतलब यहाँ पर निगेटिव से कोई लेना देना नहीं है, निगेटिव को इसीलिए अलग कैटेगराइज कर दिया गया है, ठीक है। इंट्रोगेटिव को अलग, जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो अलग, ठीक है, निगेटिव को अलग और अफर्मेटिव को अलग, ठीक है। तो अफर्मेटिव आप पहले समझ लीजिए, धीरे धीरे आपका सारा कॉन्सेप्ट इसमें बिल्कुल इस वीडियो को देखने के बाद आपको मैं गारंटी देता हूँ सौ परसेंट की जो है आपके पेपर में मार्क्स एक भी नहीं कटने वाले, कुछ भी बाहर का नहीं आने वाला है जो कि मेरा पढ़ाया गया ना हो, ठीक है। तो आप देखते रहिए शुरू से लेकर एंड तक, ठीक है, देखते रहिए।
यहाँ पर जो स्ट्रक्चर दिया हुआ है यहाँ पर, तो इसमें जो है सब्जेक्ट से स्टार्टिंग है, सब्जेक्ट प्लस हैड, ठीक है। मीन्स हैड तो लगेगा ही भाई, पास्ट है, past perfect tense है, तो उसकी मेन तो हेल्पिंग verb यही होती है हैड, ठीक है। तो हेल्पिंग verb तो लगाना ही लगाना, वो भी सब्जेक्ट के बाद में। तो अच्छा, आप लोग कमेंट में बताइए कि ऐसे कौन से सेंटेंस होते हैं जिसमें कोई हेल्पिंग verb नहीं लगती है, ठीक है। अगर मैं आपको टाइम दे रहा हूँ, अगर आपको पता है तो आप कमेंट में करिए, ठीक है, लिखिए। मैं तीन सेकंड का टाइम देता हूँ, अगर आप नहीं लिखते हैं, मैं अगर आपको नहीं आता है, ठीक है, तो मैं बता देता हूँ इसका आंसर क्या होने वाला है, ठीक है। तो आप सभी का टाइम जो है वो समाप्त होता है और मैं आप सभी को बता दे रहा हूँ कि ये ऐसे कौन से दो होते हैं सेंटेंस, ठीक है, उसमें यूज़ नहीं करते हैं हेल्पिंग verb का। तो एक होता है अपना present indefinite tense और एक होता है पास्ट इंडेफिनिट टेंस, ठीक है। पास्ट इंडेफिनिट टेंस में मेनली verb की सेकंड फॉर्म यूज़ होती है, कोई भी हेल्पिंग verb नहीं यूज़ होती है। जब नॉट लगता है, ठीक है, तभी डिड लगाते हैं। तो present indefinite tense और पास्ट इंडेफिनिट टेंस ऐसे दो सेंटेंसेस हैं जिसमें कोई भी हेल्पिंग verb यूज़ नहीं की जाती है और आपको ये बिल्कुल अच्छे से माइंड में सेट कर लेना है, ठीक है। तो अब हम बात कर लेते हैं अपने अगले एग्जाम्पल की, ठीक है। इसका एग्जाम्पल क्या होने वाला है, घोड़ा मैदान में दौड़ चुका था, ठीक है। तो घोड़ा मैदान में दौड़ चुका था मीन्स जो हॉर्स है चुका था, ठीक है, चुका था लास्ट में आया है, मीन्स ये जो है किसमें है, past perfect tense में है। तो यहाँ पर घोड़ा का हो जाएगा हॉर्स हैड, क्योंकि ये past perfect tense का है, हैड लगेगा। verb की थर्ड फॉर्म हमेशा कांस्टेंट रहेगी, चाहे फ्यूचर का हो, चाहे पास्ट का हो, चाहे प्रेजेंट का हो, ठीक है। यहाँ पर इन द ग्राउंड, तो मैंने जो है ये जो सेम लिए हैं, ठीक है, आपको लग रहा होगा कि जो है सर ने तो इसमें सेम लिए हैं, कुछ भी अलग नहीं लिया है, तो मैंने सेम इसीलिए ये सेंटेंसेस लिए हैं। घोड़ा मैदान में दौड़ चुका है, घोड़ा मैदान में नहीं दौड़ चुका है। आपको रिलेट करके समझाने में जो आपको जो समझ में आएगा, जो मज़ा आएगा समझने में, ठीक है, वो अलग-अलग सेंटेंसेस में नहीं आएगा, आप कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होना है, मैंने आपका सारा एकदम कंफ्यूजन क्लियर कर दिया है। तो इसमें जो है रिलेट करके आप पढ़ते रहिए। और यहाँ पर जो है चुका था, आपको ध्यान देना है, चुका था, चुकी थी, चुके थे, और खाया था, पिया था, कुछ भी अगर था आ रहा है तभी वो past perfect tense में होगा, नहीं तो अन्यथा ये past perfect tense में नहीं होगा। अगर कुछ भी नहीं है तो वो पास्ट इंडेफिनिट टेंस में होगा और उसमें जो है था भी आता है, ठीक है। पास्ट इंडेफिनिट टेंस का आप जा करके लेक्चर देखिए, ठीक है, अगर उसमें आपको कंफ्यूजन है, ठीक है, आप उसमें जो है मैंने पूरा पूरा एकदम अच्छे से क्लियर कर दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं हम निगेटिव सेंटेंस इसका। तो निगेटिव सेंटेंस ये कैसे होगा, इसमें स्ट्रक्चर यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, सब्जेक्ट हैड नॉट, ठीक है, नॉट कहाँ पर लगाएंगे, हैड के बाद लगाएंगे, means helping verb plus not लगता है, ठीक है।
तो यहाँ पर हेल्पिंग verb क्या लगेगी, हैड। तो यहाँ पर हेल्पिंग verb जो हैड है वो past perfect tense की है, ठीक है। तो यहाँ पर हैड लगाना ही लगाना है, हैड फिर नॉट फिर वी थ्री मीन्स verb की थर्ड फॉर्म फिर प्लस ऑब्जेक्ट। यहाँ पर देख लेते हैं, घोड़ा घोड़ा मैदान में नहीं दौड़ चुका था, तो यहाँ पर घोड़ा जो है वो मैदान में नहीं दौड़ चुका था, तो यहाँ पर क्या हो गया, सब्जेक्ट हमारा घोड़ा है, ठीक है। सिंगुलर प्लूरल से हमने हमको इसमें कोई भी मतलब नहीं है, क्योंकि इसमें केवल और केवल जो हैड है यही सिर्फ हेल्पिंग verb के फॉर्म में यूज़ होती है, ठीक है। अब जैसे हमको सिंगुलर प्लूरल से किसमें मतलब रहता है, जैसे कि present perfect tense है, ठीक है, तो उसमें हैज have, तो हैज के साथ सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हैज का प्रयोग और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ हैव का प्रयोग, तो उसमें जो है कन्फ्यूजन होता है बच्चों को, तो मैं यहीं पर क्लियर किए दे रहा हूँ, उसमें ये होता है और इसमें ये होता है, ठीक है, क्योंकि इसमें जो है सिंगुलर प्लूरल से कोई मतलब नहीं रहता है। तो यहाँ पर हॉर्स या हॉर्सेस हो या हॉर्स हो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर हैड लगना ही लगना है, हैड और नॉट लगेगा क्योंकि ये निगेटिव में है, ठीक है, निगेटिव है तो भाई नॉट तो लगेगा ही, और ये जो हेल्पिंग verb है हेल्पिंग verb हटेगी नहीं, तो भाई सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग verb फिर नॉट आ जाएगा, फिर यहाँ पर रन हो गया, रन रैन रन मीन्स ये थर्ड फॉर्म है, ठीक है, रन की रैन रन की जो है ये थर्ड फॉर्म है, रन रैन रन, ठीक है, इन द ग्राउंड, ओके, किसमें, इन द ग्राउंड, मैदान में, भाई मैदान में दौड़ रहा है तो भाई दौड़ चुका था, तो इसमें जो है क्या हो जाएगा, इन द ग्राउंड. तो अब देख लेते हैं अपना दूसरा टॉपिक जो कि है हमारा इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस। तो हम आ चुके हैं अपने अगले सेंटेंस पर, इंट्रोगेटिव सेंटेंस है जो कि हमारा, और मैं अभी तक जितने भी लेक्चर मेरे रहे हैं उसमें सब में मैं बताते आया हूँ कि यहाँ पर इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस जो होते हैं वो एक डब्ल्यू एच फैमिली का होता है, मीन सेकंड टाइप का, और एक फर्स्ट टाइप का, ठीक है। फर्स्ट टाइप में वो सेंटेंसेस आते हैं जो कि क्या से स्टार्ट होते हैं, जैसे कि इसमें क्या घोड़ा मैदान में दौड़ चुका था, ठीक है, तो क्या पहले आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या किसी भी सेंटेंस में कोई भी वाक्य अगर आपके सामने रखा गया है, अगर उसमें पीछे चुका था, चुकी थी, चुके थे, या लिया था, खाया था, पिया था, कुछ भी आता है, ठीक है, था लगा हुआ, तो वो हो जाएगा। आप तुरंत इसको देख करके, पीछे वाले को देख करके, जो पीछे वाला ये जो हमारा पार्ट है जिससे मैंने आइडेंटिफिकेशन जिससे लिखाई है, उसको आप देखेंगे तो आप आइडेंटिफाई तुरंत कर लेंगे कि ये जो है past perfect tense का है, ठीक है। तो अब इसके बाद में हम देखते हैं कि इसमें क्या आ रहा है, मीन्स past perfect tense में जो है इंट्रोगेटिव सेंटेंस के फर्स्ट टाइप का है, मीन्स फर्स्ट टाइप में जो आते हैं सेंटेंसेस वो कौन से आते हैं, जो कि क्या से स्टार्ट होते हैं, मीन्स क्या घोड़ा मैदान में दौड़ चुका था। जैसे कि एक और हम ले लेते हैं एग्जाम्पल, क्या रमेश ने कार खरीदी थी, ठीक है, ये भी आ सकता है इसी में फर्स्ट टाइप में, क्योंकि क्या जहाँ आगे मिल जाए जिस भी वाक्य में, ठीक है, जिस भी सेंटेंस में या फिर जिस भी वाक्य में, ठीक है, अगर क्या आपको आगे मिल जाता है तो वो इंट्रोगेटिव के फर्स्ट टाइप में आ जाएगा, ठीक है। तो इसका हम देख लेते हैं स्ट्रक्चर क्या होता है। अगर फर्स्ट टाइप में आया तो फिर यहाँ पर हेल्पिंग verb से स्टार्ट करेंगे, ठीक है, हेल्पिंग verb से स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर हेल्पिंग verb क्या आ जाएगी, यहाँ पर हैड हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि ये जो है ये past perfect tense की जो है मेन हेल्पिंग verb होती है। तो यहाँ पर हैड यूज़ करेंगे प्लस सब्जेक्ट। अब भाई हेल्पिंग verb है तो हेल्पिंग verb के पहले जो है सब्जेक्ट आता था अफर्मेटिव सेंटेंस में, ठीक है, और निगेटिव में भी। तो यहाँ पर जो है सब्जेक्ट कहाँ जाएगा, तो भाई हेल्पिंग verb के बाद में आएगा ना, तो इस सब्जेक्ट को हटा थोड़े ना देंगे इस सेंटेंस से ही, ठीक है। तो सेंटेंस बनाएंगे तो सब्जेक्ट तो रहेगा ही, तो सब्जेक्ट आगे कहाँ से आ जाएगा जब डब, यहाँ पर डब्ल्यू एच फैमिली भी नहीं है, ठीक है। डब्ल्यू एच में भी जो है यहाँ पर ये देखिए, जैसे वाई हैड जो है, why had horse run in the ground, ठीक है। तो वाई क्वेश्चन वर्ड अभी आपको इसमें स्क्रीन पर नहीं शो हो रहा है, जस्ट अभी नीचे का अभी आपको भी पढ़ाया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर पहले पढ़ लीजिए, यहाँ पर जो क्या से जो भी वाक्य स्टार्ट होते हैं, ठीक है, आप इतना बस माइंड में रखिए कि आपको चुका था चुकी थी से आइडेंटिफाई करना है किस सेंटेंस का है, किस टेंस का है, ठीक है, किस सेंटेंस का है। चुका था चुकी थी, ठीक है, था है तो भाई पास्ट का है, अब past tense का है। अब भाई देखना है कि ये चुका था चुकी थी मीन्स चुका मतलब ये काम हो चुका है, तो भाई ये परफेक्ट में आएगा, ठीक है। अब परफेक्ट जो होता है past perfect tense, अब उसमें देखना है कि हमको जो है यहाँ पर क्या से स्टार्टिंग है, तो ये फर्स्ट टाइप का है इंट्रोगेटिव का। इंट्रोगेटिव मीन्स ये क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है। तो आपको ये चीज़ क्लियर हो जानी चाहिए, बहुत ही अच्छे से मैंने आपको समझा दिया है। तो अगर आपको तब भी प्रॉब्लम होती है, अगर आपको कोई भी दिक्कत आ रही है तो आप वीडियो बैक करके, ठीक है, और या फिर आप वीडियो को दोबारा से वॉच कर सकते हैं और आपको अच्छे से हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर स्टार्ट किससे करेंगे, अगर क्या आता है तो हेल्पिंग verb से स्टार्ट करते हैं, जो कि हमारी हैड लगने वाली है यहाँ पर past perfect tense में। फिर इसके बाद सब्जेक्ट, फिर plus V three plus object, जो कि इन द ग्राउंड, ग्राउंड में है, ठीक है, मैदान में। यहाँ पर आप फील्ड भी लिख सकते हैं, ठीक है। अगर चरने की बात आए किसी जानवर की तो उसमें फील्ड लिखा जाएगा, जो कि graze grass in the field जैसे बोलते हैं the cow, ठीक है, तो the cow graze grass in the field ऐसे बोल सकते हैं, ठीक है। वो मतलब अलग सेंटेंस का हो गया, वो मैंने बता दिया, वो प्रेजेंट इंडेफिनिट का था, ठीक है। तो वो ऐसे ही मैंने बोल दिया था जस्ट कि समझाने के लिए, वहाँ पर फील्ड का यूज़ करेंगे अगर चरती है कोई भी गाय वगैरह, ठीक है। और यहाँ पर जो है हॉर्स ये दौड़ रहा है तो भाई मैदान में दौड़ेगा इन द ग्राउंड, ठीक है, ये बिल्कुल सही है, सटीक है इस वाक्य के लिए, ठीक है। अब देख लेते हैं यहाँ पर डब्ल्यू एच फैमिली का सेकंड टाइप में, ठीक है। तो यहाँ जो इंट्रोगेटिव सेंटेंस है उसका सेकंड टाइप देख लेते हैं। इसमें डब्ल्यू एच फैमिली का मतलब क्या होता है, डब्ल्यू एच फैमिली, इसका जो है मतलब क्या होता है, डब्ल्यू एच फैमिली का मतलब क्या होता है, डब्ल्यू एच फैमिली का होता है मतलब कि क्वेश्चन वर्ड, ठीक है, कोई भी क्वेश्चन वर्ड। अब जैसे सेकंड टाइप होता है, ठीक है, सेकंड टाइप का मतलब ही होता है, अब जैसे उसमें क्या पहले आ रहा था, अब इसमें कंडीशन ये Grammar का रूल रखता है कि इसमें जो भी क्वेश्चन वर्ड होगा वो सेंटेंस के मिडिल में आएगा, ठीक है। मीन्स मैंने क्या बताया कि जो सेंटेंस है दिया हुआ है उसमें क्वेश्चन वर्ड सेंटेंस के मिडिल में आएगा, कभी भी आगे नहीं आएगा, मीन्स सबसे पहले नहीं आएगा। और क्वेश्चन वर्ड अगर पहले आता भी है तो क्या आएगा, ठीक है, क्या आएगा, मीन्स ये आएगा। अगर क्या आता है तो भाई वो फर्स्ट टाइप में आ जाएगा। और क्या अगर बीच में आता है, जैसे घोड़ा मैदान में क्या दौड़ चुका था, अगर ऐसे पूछा गया तो यहाँ पर व्हाट से क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे और वो व्हाट जो होगा, अगर व्हाट आप आगे लगाते हैं तो वो डब्ल्यू एच फैमिली के अंदर मीन्स सेकंड टाइप में आ जाएगा। तो सेकंड टाइप में क्या होता है, क्वेश्चन वर्ड पहले लिखते हैं जो कि सेंटेंस के बीच में होता है, इसके बाद में हेल्पिंग verb लगाते हैं, फिर सब्जेक्ट, फिर plus V three plus object plus question mark, ठीक है। तो यहाँ पर देख लेते हैं घोड़ा मैदान में क्यों दौड़ चुका था, ठीक है। तो इसमें देख लेते हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा ये जो डब्ल्यू एच फैमिली है, डब्ल्यू एच फैमिली का मीन्स ये होता है, आप बस इतना डब्ल्यू एच फैमिली कोई बहुत बड़ा वर्ड नहीं है, ठीक है, इसमें बस क्वेश्चन वर्ड का कहा जाता है कि इसमें क्वेश्चन वर्ड जो है वो सेंटेंस के बीच में आते हैं, ठीक है। तो जब जैसे यहाँ पर क्यों है तो यहाँ से वाई उठा लिया गया है, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन वर्ड है भाई, इस स्ट्रक्चर से बनाएंगे ना हम, क्वेश्चन वर्ड लिखेंगे, फिर इसके बाद में हैड लिखेंगे, फिर यहाँ पर सब्जेक्ट क्या है इसमें, यहाँ पर हॉर्स है, ठीक है, हॉर्स लिखेंगे, फिर run in the ground, okay. तो यहाँ पर यहाँ पर आप सभी को एक चीज़ मैं बताया दे रहा हूँ कि यहाँ पर जो आप लोग पंचुएशन यूज़ नहीं करते हैं, ये पंचुएशन आपको बहुत सारे नंबर्स दे देता है, दिला देता है, और बहुत सारे नंबर से कटा भी देता है, ठीक है। अगर आपने फुल स्टॉप, कॉमा, ठीक है, क्वेश्चन मार्क, ये सब अगर नहीं लगाया है तो भाई एग्जामिनर इसका कोई भी नंबर नहीं देगा, उसके पास पूरी अथॉरिटी है कि वो उस सेंटेंस को काट सकता है, पूरे जीरो नंबर देगा, ठीक है। तो अब बात कर लेते हैं अपने इंट्रोगेटिव निगेटिव सेंटेंसेस की। तो हम आ चुके हैं अपने इंट्रोगेटिव निगेटिव सेंटेंस पर। तो यहाँ पर भी इसके भी भाई इंट्रोगेटिव से बना है तो इस ये भी दो टाइप्स का होगा, एक W H family mean second type और ये फर्स्ट टाइप, अगर क्या पहले आए, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने नहीं लिखा है, आगे ऊपर मैंने आपको समझा ही दिया है बहुत अच्छे से, क्या समझाया है कि अगर क्या पहले आए तो सेंटेंस जो है वो इंट्रोगेटिव के फर्स्ट टाइप में आएगा, ठीक है, अगर क्या से सेंटेंस स्टार्ट हुआ है पूरा, ठीक है। जैसे क्या घोड़ा मैदान में नहीं दौड़ चुका है, तो इसका अब इसमें ट्विस्ट एक आ, ये आ गया कि इंट्रोगेटिव सेंटेंस तो है बट ये निगेटिव मीन्स इसमें नॉट भी आ जाए। अब जैसे मैं बात कर लेता हूँ इसमें, जैसे यहाँ पर दिया हुआ है क्या घोड़ा मैदान में नहीं दौड़ चुका था, अगर आप ये नहीं छिपा देते हैं, ठीक है, अगर मैंने ये नहीं आपसे छिपा लिया तो यहाँ पर ये किस में चला जाएगा, इंट्रोगेटिव के फर्स्ट टाइप में, मीन्स इसमें निगेटिव का ही असर है कि ये फर्स्ट टाइप में आया है लेकिन ये निगेटिव में आया है। क्यों आया है? क्योंकि यहाँ पर नहीं लगा दिया गया है, ठीक है, नहीं इसलिए लगाया गया है क्योंकि ये निगेटिव सेंटेंस में आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या से स्टार्ट है, मतलब ये फर्स्ट टाइप में है, ठीक है। फर्स्ट टाइप वही होते हैं जो क्या से स्टार्टिंग होती है, ठीक है इनकी। और यहाँ पर निगेटिव, निगेटिव है तो भाई नॉट तो होगा ही होगा। तो क्या घोड़ा मैदान में नहीं दौड़ चुका था, तो इसका कैसे बनाएंगे, एक चीज़ मैं इसमें आप सभी को बता देता हूँ, ठीक है। इसका जो रूल होता है, आप जितने भी सेंटेंस आप इंट्रोगेटिव निगेटिव के बनाएंगे, ठीक है, किसी भी टेंस का हो, किसी भी सेंटेंस का हो, मैं चीज़ बोल रहा हूँ, ठीक है, किसी भी टेंस का जो इंट्रोगेटिव निगेटिव सेंटेंस आप बनाएंगे, ठीक है, मैंने क्या बोला, जो कोई भी टेंस है, ठीक है, मीन्स present indefinite tense है या प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस है, present perfect tense है, ठीक है, उन टेंसेस का जो इंट्रोगेटिव निगेटिव सेंटेंस होता है उसका ये रूल होता है कि हमेशा सब्जेक्ट के बाद ही नॉट लगाएंगे। मैंने क्या बोला, सब्जेक्ट प्लस नॉट हमेशा लगाएंगे, जो कि हमारा इंट्रोगेटिव निगेटिव का ही मैं आप सभी को रूल बता रहा हूँ, ये सब में अप्लाई नहीं होगा। मीन्स सब में क्या मतलब पॉजिटिव और अफर्मेटिव निगेटिव इसमें अप्लाई नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ इंट्रोगेटिव निगेटिव की आपसे मैं बात कर रहा हूँ। तो इंट्रोगेटिव निगेटिव सेंटेंसेस में क्या होता है, सब्जेक्ट के बाद ही हमेशा नॉट आता है, ठीक है। मैंने क्या बोला, सब्जेक्ट के बाद ही हमेशा नॉट आता है, वो चाहे फ्यूचर इंडेफिनिट का हो, ये एक बहुत ही बड़ा पॉइंट है अपने आप में, ठीक है। तो यहाँ पर सब्जेक्ट के बाद नॉट आता है, कोई भी टेंस हो, ठीक है। आप बुक उठाकर देख लीजिए, कोई भी NCERT बुक में भी जो है ऐसे ही बनाए गए हैं सेंटेंसेस, जो सब्जेक्ट है वो हमेशा नॉट के पहले आएगा और सब्जेक्ट के बाद हमेशा नॉट आएगा, ठीक है। ये आपको, अरे सिंपल सा आपको बस यही ध्यान रखना है, फंडा यही है सिर्फ इसका कि सब्जेक्ट के बाद हमेशा नॉट आएगा, हमेशा, ठीक है। इंट्रोगेटिव निगेटिव सेंटेंसेस में किसी भी टेंस का, मीन्स फ्यूचर हो, इंडेफिनिट हो, और ये जो है क्या कहते हैं पास्ट इंडेफिनिट हो, पास्ट कॉन्टिन्यूअस हो, ठीक है, कोई भी सेंटेंस हो, उसका इंट्रोगेटिव जो निगेटिव सेंटेंस होगा उसमें सब्जेक्ट के बाद ही नॉट आएगा। आपको ये क्लियर हो जाना चाहिए यहाँ पर, ठीक है। ये चीज़ नहीं भूलना है। बहुत से बच्चे यहाँ पर भूल करके यहाँ पर गलती कर देते हैं कि हैड के बाद नॉट लगा देते हैं। अब भाई जैसे यही बात गलती फंसती है आप सभी की फ्यूचर परफेक्ट में, ठीक है, जब विल हैव शैल हैव लगता है, ठीक है, और फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस मतलब will have been shall have been जब लगता है, ठीक है, तो उसमें बच्चे गलती करते हैं। मीन सब्जेक्ट के बाद ही नॉट लगाना है, ठीक है, और इसके पहले जो होगी इसकी हेल्पिंग verb लगेगी, ठीक है। वैसे मैंने लगा दिया है कि हैड सब्जेक्ट नॉट, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है अपने आप में, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो गया, had plus subject plus not plus V three plus object plus question mark, ये आपको लगा देना है, ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
ओके, तो यहाँ पर क्या घोड़ा मैदान में नहीं दौड़ चुका था, तो यहाँ पर क्या हो गया, had horse not run in the ground, ठीक है। हैड क्या हो गया, ये टेंस के हिसाब से लगा हुआ है, और यहाँ पर घोड़ा जो है ये एक है, हॉर्सेस इसीलिए नहीं लगाया गया, घोड़े मैदान में थोड़े ना बोल रहा है इसमें, क्या घोड़ा मैदान में नहीं दौड़ चुका था ऐसा बोला है, ठीक है। तो घोड़ा एक ही है ना, तो हॉर्स लगा हुआ है, not run in the ground, ठीक है। रन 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 मतलब वी थ्री, इसमें हमेशा verb की थर्ड फॉर्म यूज़ करेंगे, ठीक है, verb की थर्ड फॉर्म। तो यहाँ पर देख लेते हैं सेकंड टाइप, ठीक है। W H family means question word इसमें आया हो सेंटेंस के बीच में, ठीक है। तो उसको सबसे पहले सेंटेंस का जो है क्वेश्चन वर्ड लिखते हैं, फिर हैड लिखते हैं, फिर सब्जेक्ट, फिर सब्जेक्ट के बाद ही नॉट। मैंने ये क्या बोला, ये जो है ये सब में रूल अप्लाई होता है, ठीक है। फिर यहाँ पर वी थ्री मीन्स verb की third form plus object plus question mark. घोड़ा मैदान में क्यों नहीं दौड़ चुका था, तो यहाँ पर क्या हो गया, घोड़ा मीन्स यहाँ पर जो क्वेश्चन वर्ड है इस पे ध्यान देना है, क्यों, वाई, ठीक है। वाई मैंने यहाँ पर सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड लिखा, फिर ये किस टेंस का है उसके हिसाब से हेल्पिंग verb लगाई गई, फिर यहाँ पर हॉर्स, फिर नॉट, सब्जेक्ट के बाद नॉट आया ना, तो ये चीज़ है। और यहाँ पर run, ran, run means verb की third form in the ground, ठीक है, ये ऑब्जेक्ट हो गया हमारा, ठीक है। और ये पंचुएशन आपको लगा देना है, ठीक है, पंचुएशन के बहुत सारे नंबर कट जाते हैं। तो यहाँ पर समाप्त होता है हमारा ये टॉपिक। उम्मीद करता हूँ आप सभी को ये सेशन बहुत ही अच्छा लगा होगा, और अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पे ज़रूर से सेट कर दीजिए, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बहुत जल्दी पहुँच सके। और अगर आपको वीडियो अच्छा ना लगा हो तो आप डिसलाइक कर ही सकते हैं। बाकी जो है आपको मैंने अपने हिसाब से, अपने कोशिश से पूरा पूरा अच्छे से एकदम ट्रीट कर दिया आपको, आपको बिल्कुल अच्छे से मैंने समझा दिया है जितना मुझसे हो सका, ठीक है। तो अब मिलते हैं अब एक नई इसी तरीके की इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।